Hey guys, welcome back to my channel. आजकल Kolkata का मौसम में तो कुछ अलग ही रोमांस है। इतना ज़्यादा बारिश भी हो रही है, धूप भी नहीं निकलता है और क्लाउडी क्लाउडी होके रहता है, तो इतना ज़्यादा प्यारा लगता है क्योंकि ये सारे मौसम तो कभी-कभी आता है तो एंजॉय किया जाता है। बट साथ ही साथ ही इतना ज़्यादा मुझे डीमोटिवेट फील हो रहा है कुछ दिन से, कुछ करने का दिल नहीं कर रहा है। और मेरा रूम का हाल देखो कितना ज़्यादा मेसी है। तो आज मैंने डिसाइड किया है कि आज अपना बेडशीट तो मैं चेंज करूँगी, बट इस बदमाश को देखो, इसको खेलने में आई है। जब भी मैं बेडशीट अगर चेंज करूँ और टॉम बाबू अगर बेड के ऊपर है तो उसको लगता है कि मैं उसके साथ खेलती हूँ। और you know घर से जब बाहर रहते हैं अकेला, लिविंग अलोन लाइफ इतना ज़्यादा इजी नहीं होता है। लोगों को लगता है बहुत ज़्यादा फ्रीडम मिलता है, बहुत ज़्यादा इजी है, बहुत फैंसी है, जो भी चाहो करो, बट नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है। आपके आसपास में भी कोई नहीं होता है कि एक गिलास पानी भी आपको कोई दे, सब कुछ खुद से करना पड़ता है ए टू जेड। ऊपर से आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है कि इसका पेमेंट देना है, इसको ये करना है, वो करना है। सो, इतना ज़्यादा इजी भी नहीं होता है, पर साथ ही साथ में बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको बढ़ जाती है। आज मैं कुछ ज़्यादा ही सेंटी और इमोशनल बात कर रही हूँ, पर आप लोगों से ना ऐसा रिश्ता जुड़ गया है कि मुझे लगता है कि आप लोगों से अगर दिल का बात नहीं बोलूँगी तो किसको बोलूँगी, because कहीं ना कहीं मैं आप लोगों का, किसी का मैं दीदी बन गई हूँ, किसी का दीदू, किसी का आपी, तो किसी का दोस्त। दिव्या, रीमा, ट्विंकल, रू अनबॉक्सिंग, पूजा, आयशा और भाग्यश्री, तुम लोग मुझे कमेंट करते हो। भाग्यश्री ने तो एक बार मुझे कमेंट करके बोला था कि समरीन एक टाइटल में कुछ प्रॉब्लम हुआ था तो ये ठीक कर लो, तुमसे गलती से हुआ। तो ये जो अंडरस्टैंडिंग है, ये जो प्यार है, मैंने कमाया है। आप लोगों से मुझे प्यार मिलता है, अपनापन मिलता है। जब कोई मुझे दीदू बोलता है, दीदी बोलता है ना, मेरी कोई छोटी बहन नहीं है, तो मुझे लगता है कि मेरा ही कोई अपना बोल रहा है। तो मेरे मैं ना बहुत ज़्यादा सेंटी हूँ, तो मैं ना खुश हो जाती हूँ मेरे को ऐसा जब कोई कमेंट आता है। आप लोगों का कमेंट मोटिवेट करता है नेक्स्ट वीडियो के लिए। और थैंक यू सो मच, तुम लोग बहुत प्यारे हो और मैं तुम लोगों को बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ और प्यार भी करती हूँ। और मेरा रूम का हाल अभी थोड़ा सा ठीक लग रहा है, मैंने ठीक कर दिया ना।
और आपको पता है मेरा हार्मोनल प्रॉब्लम के वजह से हर एक लड़की सफ़र करती है, उनमें से मैं भी एक हूँ। मेरा बॉडी इतना ज़्यादा डाउन फील करता है, स्लो फील करता है कि मैं कुछ नहीं कर पाती हूँ। मेरा रायता फैला हुआ है काम का, मेरा इंस्टाग्राम का इतना काम है कि मैं अभी से टाइम से सब कुछ नहीं कर पा रही थी, बट आज खुद को मोटिवेट करके मैंने सेवेंटी परसेंट काम कर लिया है, थर्टी परसेंट कल परसों में मैं कर लूँगी। ऐसा मेरे साथ बीच बीच में होता है, कभी स्लो चलती हूँ, कभी गिरती हूँ, कभी उठती हूँ, पर खुद को ही मोटिवेट करती हूँ क्योंकि मुझे मोटिवेट करने के लिए कोई नहीं है। बट आप लोग मुझे यूट्यूब में बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हो, जब मुझे कमेंट करते हो, जब बोलते हो कि हाँ ये वीडियो मुझे अच्छा लगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे आइडिया मिलता है कि आप लोगों के लिए मैं और क्या कंटेंट लेके आ सकती हूँ ताकि आप लोगों को भी हेल्प हो और मुझे अच्छा लगता है क्योंकि यूट्यूब ना मेरा एक पैशन है। ऐसे ही जब मैं जुड़ा बन के रहती हूँ तो और ज़्यादा मैं देवदास जैसे फील करती हूँ और ज़्यादा ओवर थिंक करती हूँ और मुझे लगता है मैं अच्छी नहीं दिखती हूँ, पता नहीं क्या क्या मैं सोच लेती हूँ, डीमोटिवेट फील करती हूँ। क्या आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है? चलो मौसम अच्छा है, अब नहा लेते हैं क्योंकि उसके बाद हम सब चलेंगे एक साथ घूमने। और आ गई हूँ मैं रेडी होके। बहुत टाइम से मैंने विश लिस्ट में एक प्रोडक्ट को ऐड करके रखा था कि ये मुझे चाहिए, तो आज मैं वो लेने जा रही हूँ। और साथ ही साथ में आप लोगों को मैं एक चीज़ भी बता दूँ कि आज जो मैं चीज़ लेने जा रही हूँ ना, वो मेरा हेल्थ से रिलेटेड है, मेरा फिटनेस जर्नी। यस गाइस, अब मैं शुरू करने वाली हूँ अपना फिटनेस जर्नी और ये प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, मेरा गोल को अचीव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा और मेरा स्किन को हेल्दी रखने के लिए भी हेल्प करेगा। और मैं ना ऐसा चीज़ें जो मेरा स्किन के लिए हो, ओवरऑल बॉडी के लिए हो, हेल्थ के लिए हो, जो अच्छा चीज़ें रहता है, थोड़ा सा अमाउंट उसका ज़्यादा होता है, मैं थोड़ा टाइम से सेविंग करना शुरू कर देती हूँ ताकि रोज़ के खर्चे में वो पता भी ना चले और सेविंग भी हो जाए और वो चीज़ मैं ले सकूँ। सो आज वो दिन आ गया है तो साथ में हम लोग लेने जाएंगे। और आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, मेरा फिटनेस जर्नी आप लोगों के साथ मैं हर एक चीज़ SHARE करने वाली हूँ। मैं अपना डाइट, अपना वर्कआउट, अपना स्लीपिंग पैटर्न, हर एक चीज़, और आप लोगों को भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। आप लोगों को भी पता चलेगा कि आप लोग भी क्या-क्या डाइट पे ले सकते हो जिससे आप भी अपना फिटनेस जर्नी शुरू कर सकते हो। मेरे एक शॉर्ट वीडियो में किसी एक लड़की ने मुझे कमेंट किया था, अरे आप तो सांवली हो तो स्किन केयर करके क्या फ़ायदा। सीरियसली सांवली हूँ तो क्या हुआ, स्किन केयर का मतलब गोरा काला से कुछ मतलब नहीं है डियर सिस्टर। स्किन केयर हम लोग क्यों करते, स्किन का हेल्थ के लिए। जैसे आप खाना खाते हो अपना बॉडी के लिए हेल्दी रहने के लिए स्किन केयर का मतलब वही होता है। काला गोरा से क्या मतलब है। और मैं सांवली हूँ, मुझे अपना रंग बहुत पसंद है। क्यों पता है? बिकॉज़ मेरा जेनेटिक, मेरा माँ बाप से मुझे प्यार है और मैं खुश हूँ। कभी मैं शिकायत नहीं करती हूँ, मुझे कभी शौक नहीं होता है कि मैं गोरी हो जाऊँ। क्यों हूँ भाई, काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं, खुश रहो। मैं तो बहुत खुश रहती हूँ, कॉन्फिडेंट हूँ। मेरे पे हर एक ड्रेस अच्छा लगता है, हर एक कलर अच्छा लगता है, मेरा स्किन अच्छा है माशाअल्लाह, मेरा हेयर अच्छा है और मेरा फिगर भी सही सही है, तो मैं अच्छी ही तो दिखती हूँ, और क्या चाहिए। मैं खुश हूँ अपने में, मुझे गोरा होने का कोई शौक नहीं है। गोरा स्किन को मैं प्रमोट नहीं करती हूँ। और गोरा स्किन क्यों, जब जेनेटिक जैसा होता है उसका वही होता है। आपने शायद स्कूल या कॉलेज में नहीं गए हो, क्योंकि कोई भी एजुकेशन लेता है तो ये सारी चीज़ उनको पता होता है। सॉरी, आप एक लड़की होके दूसरा लड़की को छोटा दिखाना या फिर ये सारी चीज़ बात बोलना, मुझे पता नहीं कैसे लोग कर लेते हैं। एनीवेज, मैं तो रेडी हो चुकी हूँ और मैं कैसी लग रही हूँ ये भी कमेंट करके बताना। और देखो, तुमने बोला था ना मैं सांवली हूँ, तो मैं देखो सांवली भी हूँ और मैं छोटा ड्रेस भी पहनती हूँ और अपने आप को मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी मानती हूँ। और हमेशा एक ही चीज़ बोलती हूँ कि तुम्हें कोई हक नहीं बनता कि तुम इतने भी खूबसूरत लगो। Yes, because I love myself, समझी? और ख़ुद को भी प्यार करो, इतना ज़्यादा नेगेटिव मत सोचो डियर। मैं एक्रोपोलिस मॉल आ गई हूँ और आते ही पहले ही मैं मोबाइल का कवर के शॉप में आई हूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छा अच्छा कवर मिलता है। और यहाँ पे मैं आईफोन 30 और आईफोन 50 इन दोनों के लिए ही कवर लेने आई हूँ। यहाँ पे ब्लैक वाला मुझे अच्छा लग रहा था, पर ये ना 30 में आएगा ना 50 में आएगा, ये 40 का था। तो दूसरा वाला भी देख रही थी, बहुत ज़्यादा सिमिलर तो मेरे पास भी है, तो देखते हैं कौन सा लेते हैं। आप लोगों को कौन सा अच्छा लग रहा है? ये गोल्डन वाला भी अच्छा है ना। मूड चाहे कितना भी ख़राब क्यों ना हो, आप Shopping करने बस चले जाओ, बस आपके मूड इतना जल्दी ठीक हो जाएगा। और मैं ना कभी-कभी सोचती हूँ कि इस वक्त जब हम लड़कियाँ Shopping करते तो उस वक्त मूड स्विंग्स क्यों नहीं होता है। जितना मूड स्विंग्स होता है घर पे ही होता है, अपने बेडरूम पे ही होता है, ऐसा क्यों? क्या आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है या फिर मेरे साथ ऐसा होता है? कमेंट ज़रूर करना। और मैं ना इनसे थोड़ा सा बार्गेनिंग करने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि ये दो जो कवर है ये बोल रहा है एक का पूरा बाईस सौ और दूसरा का पंद्रह सौ, मतलब समझ रहे हो इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव। और उसके बाद मुझे और थोड़ा सा कवर दिखाया और मुझे पसंद आ गया है ये, थोड़ा सा इसका है, थोड़ा सा वाइट, थोड़ा सा पर्पल, ये ना पूरा पिंटरेस्ट सा लुक दे रहा है और मेरा आईफोन 50 में ना बहुत अच्छा लग रहा था, तो मैंने इसको ले लिया है, वो सारे सबको छोड़ दिया है। उसके बाद मैंने देखा एक कॉर्नर में इतना अच्छे से यहाँ पे इंटीरियर किया हुआ है, बहुत अच्छा लग रहा था, पूरा एकदम बचपन वाला मुझे फील दे रहा था, जैसे मैं कार्टून देखती थी। तो मैंने सोचा कि मैं यहाँ पे थोड़ा सा फ़ोटो ले लेती हूँ, अच्छा लग रहा है ना। मोबाइल कवर तो ले लिया, अब मुझे लगी थी बहुत ज़्यादा भूख, तो मैं आ गई हूँ कैफ़े में। और कैफ़े मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि कैफ़े का जो थीम होता है, जो वाइब्स होता है, जो म्यूज़िक होता है, मुझे बहुत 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 अच्छा लगता है। तो हमेशा मैं कैफ़े ही जाती हूँ और यहाँ पे कैफ़े का जो लाइट था ना, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा भी लग रहा था। वीकेंड में चीट डे में मैं क्या खाती हूँ आज आप लोगों के साथ SHARE करती हूँ। तो वीकेंड में जब हम लोग पहले ड्रिंक लेते हैं, उनमें से ऑप्शन होता है, एक जूस होता है, एक कोल्ड ड्रिंक्स होता है, एक मॉकटेल होता है कैफ़े में। तो मैं जूस को चूज़ करती हूँ, वो थोड़ा सा हेल्दी ऑप्शन में जाता है और वो भी मैं एक से दो सिप लेती हूँ और नहीं लेती हूँ, जस्ट थोड़ा थोड़ा मैं टेस्ट करती हूँ इनमें से, और मैं ज़्यादा नहीं लेती हूँ क्योंकि बाहर में जूस उतना प्योर मिलता नहीं है, उसमें भी कुछ ना कुछ प्रिजर्वेटिव रहता ही है, इसलिए मैं उतना ज़्यादा लेती नहीं हूँ। फ्रेंच फ्राइज़ यही एक कमज़ोरी है जो मैं बाहर जाके खा लेती हूँ, बट शायद आज के बाद उतना ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मैं जो चीज़ लेने वाली हूँ वो आप लोगों को आगे पता चलेगी कि मैंने ये चीज़ क्यों बोला। मैं घर पे ही हर एक चीज़ खा सकती हूँ, वो भी हेल्दी वे में। और यहाँ पे मैंने चिली चिकन और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे मिक्स फ्राइड राइस ऑर्डर दिया था क्योंकि यही मेरा घिसा पीटा खाना रहता है। मुझे जब कुछ समझ में नहीं आता है मैं यही ऑप्शन चूज़ करती हूँ क्योंकि ये मुझे हेल्दी लगता है बाकी सारे चीज़ों से। और यहाँ पे मैंने मैश पोटैटो और यहाँ पे मैंने फ़िश ऑर्डर दिया था जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लग रहा था। पहले मैं हर वीकेंड में निकलती थी घर से बाहर, बट अब जब से मैं यूट्यूब करने लगी हूँ तब से वीकेंड में निकलना नहीं होता है, बिकॉज़ सैटरडे संडे ही मुझे टाइम मिलता है कि मैं यूट्यूब का वीडियो शूट कर लूँ, इंस्टाग्राम का काम कर लूँ, और बाकी टाइम मैं एडिटिंग में ही टाइम देती हूँ, बिकॉज़ ये भी तो मेरा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी काम है आप लोगों तक अच्छा अच्छा कंटेंट पहुँचाना। अब मैं जा रही हूँ अपना विश लिस्ट को पूरा करने के लिए और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, खुश हूँ और बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि फाइनली मैं वो चीज़ लेने जा रही हूँ।
सो गाइस फाइनली मैं शोरूम पे आ गई हूँ एयर फ्रायर लेने फिलिप्स का। यही मुझे लेना था, इसको मैंने डन कर दिया है। और मैं थोड़ा सा घूम के देख रही थी, यहाँ पे इतना अच्छा अच्छा किचन का हर एक चीज़ मिलता है जो देख के बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बहुत अच्छा अच्छा मॉडल का न्यू न्यू फ्रिज है। और यहाँ पे एक मिक्सर ग्राइंडर मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगा, ब्लैक एंड गोल्डन में। इसको भी मैंने विश लिस्ट में रख दिया, कभी तो इसको लूँगी मैं इंशाअल्लाह। और ये जो मैं फ्रिज देख रही हूँ ये मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगा, ये पूरा अलमीरा की तरह है, कांच के जैसा सब कुछ दिखता है। तो इसको भी मैं इंशाअल्लाह लूँगी तो ज़रूर फ्यूचर में कभी। और यहाँ पे न्यू न्यू फ्रिज का बहुत सारा कलेक्शन था तो वो देख रही थी।
ये वाला स्विच आपके पास आएगा, इसको वन टच करने से पूरा मेनू आपके पास आ जाएगा, ठीक है।
हाँ। हम्म।
अब ये जो फंक्शन, फंक्शन बटन आपको दिख रहा है ये सब प्रीसेट मेनूज है। फ्रेंच स्नैक, फ्रेंच फ्राइज हो गया, ये वाला आपका फ्रोजन स्नैक्स हो गया, ये फ्रेंच फ्राइज हो गया, या फिर कोई भी फ्राई आइटम हो गया, ये वाला आपका रोस्ट आइटम हो गया जो चिकन का लेग पीस का फोटो दिया हुआ है, ये वाला फिश आइटम, ये वाला केक वगैरह बेकिंग आइटम, ये वाला ग्रिल आइटम मटन ग्रिल, ये आपका हो गया वेजिटेबल मशरूम ये सब के लिए, और ये आपका रीहीट का ऑप्शन है गर्म करने का, ठीक है।
हम्म। हाँ।
तो इसको प्रेस करने से ये वाला टच नहीं लगा एक भी, ठीक है। इसको, इसको अगर आपको फिश करना है तो ये वाला जो मेनू बटन दिख रहा है इसमें प्रेस करने से देखिए ये वाला ब्लिंक कर रहा है, फिर प्रेस करने से ये वाला, तो नेक्स्ट करके आपको लेके जाना है फिश पे।
हम्म।
200 degree Celsius automatic time temperature ले, ले लिया, इसको बस ऑन कर दीजिए, ये ऑन हो जाएगा।
अच्छा। एयर फ्रायर कैसे यूज़ करना है भैया ने बहुत अच्छे से समझा दिया है और मैंने समझ भी लिया है। और मैंने लिया है सबसे बड़ा वाला, अगर ले रही हूँ तो छोटा लेने से कोई फ़ायदा नहीं है, सबसे बड़ा वाला ही अच्छा रहता है। तो Shopping डन हो गया, अब मैं जा रही हूँ अपना घर। और मेरा मोबाइल का कवर भी कितना ज़्यादा प्रिटी लग रहा है, है ना।
खाने का शौक़ तो मुझे बचपन से ही है, पर बहुत सारा चीज़ छूट गया क्योंकि पिंपल्स ना हो जाए, पीसीओडी ना बढ़ जाए या फिर मैं मोटी ना हो जाऊं। But now without any compromise मैं अच्छा अच्छा चीज़ें खा सकती हूँ। अपना फिटनेस जर्नी में मैं क्या खा रही हूँ, क्या डाइट ले रही हूँ, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर सकती हूँ। और एयर फ्रायर से बहुत हेल्दी और टेस्टी खाना भी बनता है, वो भी आगे आप लोगों को देखने मिलेगा। और इतना सारा पैसा खर्चा करने के बाद मेरा मूड अभी ठीक है। मॉल में मूड स्विंग्स नहीं होगा, पर घर पे अगर एक घंटा बैठ जाऊं तो मूड स्विंग्स हो जाता है। ये मेरे साथ होता है यार, हम सबके साथ होता है, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो गाइज़ आज का ब्लॉग में मैं थोड़ी सी इमोशनल हो गई थी, थोड़ा सा दिल का बात आप लोगों के साथ शेयर किया और एक दिन मैं कैसे वीकेंड में बिताती हूँ अपना दिन वो भी शेयर किया। तो कैसा लगा आप लोगों को ब्लॉग ज़रूर कमेंट करके बताना। अभी मैं फ्रेश होके एडिटिंग करने बैठूंगी, तो ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। सब्सक्राइब ज़रूर चैनल को करना, लाइक भी कर देना। बाय।